Hello everyone, welcome to Past And Pixels. तो हम लोग आज बात करेंगे Class 9th के Chapter नंबर 6 के बारे में, जिसका नाम है history of linux characteristics and limitations. ठीक है, देखो बेटा, ये जो चैप्टर है आपका UP Board के अंदर, ठीक है, इसमें कई सारी चीज़ें हैं और बेसिकली जो चैप्टर है थ्योरिकल कम है, प्रैक्टिकली ज़्यादा है। ठीक है, तो हम लोग कोशिश करेंगे कि हम लोग इन चीज़ों को कवर अप करें। यहाँ पे जो कुछ भी, अ, चैप्टर के अंदर है उसको हम लोग देखें, साथ में क्या-क्या इसके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं उनको भी हम लोग आज यहाँ पे डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो बिना टाइम को वेस्ट किए हुए चलिए चैप्टर को अपने शुरू करते हैं और देखते हैं कि आज क्या-क्या चीज़ें हैं। ठीक है, देखो जो LINUX है, ठीक है, तो LINUX बेसिकली है क्या, हम लोग जानते हैं कि LINUX is a operating system. LINUX एक क्या है, एक हमारा ऑपरेटिंग सिस्टम की तरह LINUX काम करता है। तो वो लिखा है history of linux. LINUX is an open source operating system which has help to change the dynamic and of a modern computing. It was created as a free open source replacement for the Unix operating system. ठीक है, देखो यहाँ पे नोट्स लिखे हुए हैं तो इनमें मैं ज़्यादा फोकस नहीं करूँगा, हम लोग यहाँ पे ध्यान देंगे चीज़ों को समझने के लिए। ठीक है, देखो LINUX क्या है, LINUX एक हमारा ओपन सोर्स ऑपरेटिंग सिस्टम है, पहली चीज़। सेकंड चीज़ क्या है कि ये हमारी क्या करता है, जो भी ओपन सोर्स है, इसका मतलब क्या है कि जो LINUX है वो कम्प्लीटली फ्री है, सभी के लिए क्या है, फ्रीली अवेलेबल है और कोई भी इसको डायरेक्टली इंटरनेट से इंस्टॉल करके अपने में यूज़ कर सकता है। ठीक है, और LINUX जो है वो क्या है, वो है रिप्लेसमेंट। किसका रिप्लेसमेंट, यूनिक्स ऑपरेटिंग सिस्टम का। ठीक है, हम लोग जानते हैं, हम लोग पहले पढ़े भी हैं कि जो यूनिक्स है वो क्या है, वो आपके एक ऑपरेटिंग सिस्टम है जिसको डेवलप किया गया था पहले, और किस लैंग्वेज का यूज़ किया गया था इसमें, इसमें यूज़ की गई थी सी लैंग्वेज। ठीक है, तो एज it is क्या है, LINUX जो है वो ऐसे निकल के यहाँ से आता है। शुरुआत कहाँ से होती है, देखो पहला क्या आपका आया, पहले आपका आता है यहाँ पे यूनिक्स आपका निकल के आता है। ठीक है, तो देखो यूनिक्स में क्या था कि आपका 1969 से लेकर 1991 तक ये चला। आपका केन थॉम्पसन, डेनिस रिची, है ना, ये क्या है आपके, डेनिस कौन है आपके, फाउंडर ऑफ सी लैंग्वेज, है ना, फाउंडर ऑफ सी लैंग्वेज कौन, डेनिस रिची। ठीक है, इन सब लोगों ने मिलकर क्या किया, बेल लैब्स के अंदर यूनिक्स को डेवलप किया। लेकिन कई सारी ऐसी चीज़ें थी जो यूनिक्स के अंदर प्रॉपर नहीं थी, कुछ लिमिटेशंस थी यूनिक्स के अंदर, तो उन चीज़ों को दूर करने के लिए क्या किया गया, उन चीज़ों को दूर करने के लिए यूनिक्स को डेवलप किया गया। ठीक है, फिर देखो आता है आपका 1987 का दौर। इसमें क्या होता है, आपका मिनिक्स को डेवलप किया जाता है। ये भी आपका टिनी यूनिक्स लाइक सिस्टम था जिसको किसने डिजाइन किया, एंड्रयू एस टैनी, टैनीबॉम, है ना, टैनीबॉम। इन्होंने क्या किया, इसको डेवलप किया था एजुकेशनल पर्पस के लिए। लेकिन ये भी क्या था कि इतना अच्छा नहीं था, तो क्या हुआ इसी, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा बेटर नहीं था, तो इस चीज़ को कम करने के लिए, जो इसकी लिमिटेशंस थी उनको ख़त्म करने के लिए क्या हुआ, जो डेवलपर्स थे उनको बेटर अल्टरनेटिव की नीड हुई कि आखिर हम क्या करें कि हम एक बेहतर, एक बेहतर हम लोग कह लें ऑपरेटिंग सिस्टम को डेवलप कर पाएँ। ठीक है, तो देखो क्या होता है, फिर आता है आपका सन कौन सा, 1991। यहाँ पे क्या होता है आपका बर्थ ऑफ अ LINUX। यहाँ पे LINUX की बर्थ होती है, LINUX का जो था सीन पर निकल के आता है। 1991 में क्या हुआ, यूनिवर्सिटी ऑफ हेलसिंकी के अंदर, है ना, यूनिवर्सिटी ऑफ हेलसिंकी, सब चीज़ जो अंडरलाइन यहाँ कर रहा हूँ वो आप याद रखिएगा। इसके अंदर क्या होता है, एक, अ, थे स्टूडेंट है यहाँ का कौन, लाइनस टोरवाल्ड्स। ये क्या करते हैं, स्टार्ट करते हैं LINUX पे काम करना एज इट फर्स्ट प्रोजेक्ट, अपने पहले प्रोजेक्ट के तौर पे, ठीक है। ये काफ़ी इंटरेस्टेड थे यूज़ करने के लिए, मॉडिफाई करने के लिए कर्नल वगैरह को ऑपरेटिंग सिस्टम के लिए। फाइनली क्या होता है, सत्रह सितंबर उन्नीस सौ इक्यानवे को क्या होता है, ये LINUX का जो पहला वर्जन था जीरो पॉइंट जीरो वन, इसको रिलीज कर देते हैं, ठीक है। ठीक है, due to factors like it being free, stable and developed by the community for the community, it become a popular. क्योंकि ये एकदम ओपन सोर्स था, ये कम्युनिटी के लिए डेवलप हुआ, कम्युनिटी के द्वारा डेवलप किया गया, तो क्या हुआ, इससे बहुत जल्दी ही क्या हुआ, ये पूरे एरिया में, पूरे वर्ल्ड में पॉपुलर हो गया, ठीक है। फिर देखो लिखा है ओपन सोर्स मूवमेंट, ठीक है। LINUX was freely available under the G N U general public licence. जो LINUX है वो क्या है, वो हमारा G P L general public licence के अंतर्गत क्या है, सबके लिए फ्रीली अवेलेबल होता है, ठीक है। फॉर वर्चुअली, इसको क्या हम लोग वर्चुअली एवरीवन टू यूज, सब लोग यूज कर सकते हैं और अल्टर कर सकते हैं और डिस्ट्रीब्यूट भी यहाँ वहाँ कर सकते हैं जहाँ चाहे, ठीक है। ठीक, that collaboration was the driving force behind the LINUX developing into the flexible system we have today. और इसीलिए क्या है, जो LINUX है वो क्या है, एकदम फ्लेक्सिबल सिस्टम के तौर पे हमारे सामने आज अवेलेबल है, ठीक है। फिर देखो हम लोग जानेंगे कि आखिर क्या-क्या कैरेक्टरिस्टिक्स हैं LINUX की, ठीक है। इसके पहले कुछ चीज़ें जान लो। इस पूरे कोर्स की जो पीडीएफ है, हम लोगों ने एक नया चीज़ शुरू करी है स्टूडेंट्स के यही कहने पे, जो इस पूरे कोर्स है, जो ये पूरी पीडीएफ है, अगर आपको ये चाहिए आपको क्या करना पड़ेगा, आपको जो भी या इस वीडियो में कमेंट्स करेंगे, आपको कमेंट्स करनी रहेंगी इस वीडियो में, ठीक है। आप एक दो तीन जितनी भी चाहे कमेंट्स कर सकते हैं, और सारी कमेंट्स ज़रूरी नहीं कि पॉजिटिव ही हों, कुछ कमी लग रही है आपको वो भी आप बता सकते हैं कमेंट्स के थ्रू, ठीक है। लेकिन जो कमेंट्स हों वो एक लॉजिकली कमेंट्स हों, फालतू ही कमेंट्स ना हो। आप कोई क्वेश्चन पूछ सकते हैं, आप कुछ डिस्कस कर सकते हैं, आप कुछ बता सकते हैं, ठीक है। मतलब एक प्रॉपर कमेंट होगी तो उन कमेंट्स में भी हम कुछ, हम टॉप फाइव कमेंटर्स को चुनेंगे। जो भी पांच कमेंटर्स होंगे, जो भी पांच लोग कमेंट करेंगे, उनको रैंडमली चुना जाएगा, ठीक है, अगले आने वाले वीडियो से पहले, ठीक है, उनको रैंडमली चुना जाएगा और उन पांच लोगों को हम लोग ये पूरी पीडीएफ फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड करा देंगे। बाकी जिन लोगों ने Class 9 का कोर्स ले रखा है, ठीक है, Class 9 का कोर्स ले रखा है, उन लोगों के लिए क्या है, ये जो पीडीएफ है वो तो अवेलेबल है ही। क्लियर हो गया, ठीक है। आगे चलते हैं। देखो हम लोग बात करेंगे किसकी, कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ LINUX की, आखिर LINUX में क्या-क्या खास बातें हैं। तो पहला क्या लिखा है, ओपन सोर्स। LINUX चाहे एकदम ओपन सोर्स है, LINUX सभी के लिए फ्रीली अवेलेबल है, ठीक है। हम लोग LINUX को कहीं से भी एक्सेस कर सकते हैं, मतलब हम लोग इंटरनेट पर जाएंगे डायरेक्टली और क्या होता है वहाँ पे हम लोग फ्री ऑफ कॉस्ट इसको डाउनलोड करके अपने सिस्टम में यूज कर सकते हैं, ठीक है। मल्टीटास्किंग है, एक साथ कई सारे काम को LINUX करने को एलिजिबल देता है। सिक्योरिटी, LINUX का जो सिक्योरिटी है वो इसका मेन मोस्ट इंपॉर्टेंट फीचर हम लोग कह लें वो है। तो LINUX से वो क्या करता है, वो बेटर फायरवॉल फाइल परमिशंस होती हैं इसमें, मतलब अगर हमें कोई भी फाइल को एक्सेस करना है तो क्या होगा, पहले हमें इसकी परमिशन लेनी पड़ेगी, ठीक है। फिर आपका देखो हो गया सिक्योरिटी, हमें देखो दो बार दे दिया गया है ना, इस पॉइंट को कट कर देना, ठीक है। फिर देखो आपका आता है फाइल सिस्टम सपोर्ट, देखो जो LINUX है वो क्या है, कई सारे फाइल सिस्टम को सपोर्ट करता है। आप यहाँ देख रहे होंगे ना E X T three, E X T four, है ना, फैट थर्टी टू, ये सब क्या है, सारे आपके फाइल सिस्टम है जिनको LINUX सपोर्ट करता है। फिर देखो आपका आता है कस्टमाइजेबिलिटी। LINUX क्या है, बहुत ज़्यादा कस्टमाइजेबल है। तो क्या है, इसी कारण क्या है, इसके डाइवर्स डिस्ट्रीब्यूशन है, अलग अलग वर्जन इसके बनाए गए हैं, ठीक है। आपका लाइक वन टू हो गया, फेडोरा हो गया, डेबियन हो गया, ठीक है, ये सारे हो गए। फिर आपका देखो आता है स्टेबिलिटी एंड परफॉर्मेंस और नेटवर्क कैपेबिलिटीज। LINUX क्या है, बहुत ज़्यादा स्टेबल सिस्टम हमारा है और नेटवर्किंग कैपेबिलिटीज मतलब LINUX कई प्रकार के जो नेटवर्क्स हैं उनको सपोर्ट करता है। क्लियर हुआ आपका, ठीक है। फिर देखो हम लोग बात करेंगे यहाँ पे Limitations की कि आखिर क्या-क्या चीज़ें हैं जिन्होंने LINUX को लिमिट करके रखा हुआ है। पहला देखो क्या लिखा है, लर्निंग कर्व। देखो लिखा है LINUX prove tough for the newbies, है ना, न्यू बाइज कह लो, particularly those who weaned on Windows और Mac OS with a step steep learning curve awaiting them initially. मतलब क्या है, ऐसे जो लोग हैं जो क्या कर रहे हैं, जो अभी विंडोज़ को यूज़ कर रहे हैं, जो अभी मैक ओएस को यूज़ कर रहे हैं, उनके लिए क्या है, जो LINUX है वो बेसिकली स्टार्टिंग में थोड़ा टफ होता है उनको यूज़ करना, ताकि वो लोग उसको प्रॉपर तरीके से यूज़ कर पाए, थोड़ा कठिन होता है। फिर देखो आपका आता है सॉफ्टवेयर कैपेबिलिटी, सॉफ्टवेयर कंपेटेबिलिटी। मतलब क्या है, जो LINUX है उसमें सारे सॉफ्टवेयर प्रॉपर तरीके से रन नहीं कर पाते हैं। कई सारे ऐसे कॉमर्शियल सॉफ्टवेयर हैं जो क्या होते हैं LINUX के लिए नेटिव नहीं है, अवेलेबल सही से नहीं हो पाते। आपका फोटोशॉप हो गया, आपका ऑफिस हो गया, ये सारे क्या है, नेटिव नहीं है किसके, LINUX के। फिर आपका आगे गेमिंग है ना, कई सारे गेम्स हैं जो सपोर्ट नहीं करते हैं अच्छे तरीके से, कहाँ पे, LINUX में, वो बेटर परफॉर्मेंस देते हैं कहाँ पे, विंडोज़ में या फिर मैक ओएस में। फिर देखो जाता है हार्डवेयर सपोर्ट। लिखा है LINUX compatibility issues often arise when the hardware machine fail to provide a suitable drivers. जब क्या है, सारे जो हार्डवेयर मैन्युफैक्चरर्स हैं जब वो प्रॉपर ड्राइवर्स को नहीं प्रोवाइड करा पाते हैं तो उससे क्या होता है, कई सारे फंक्शनलिटी प्रॉब्लम्स को सामना जो LINUX यूजर्स हैं उनको करना पड़ता है। फिर देखो आपका आता है fragmentation, lack of a technical support, क्योंकि जो LINUX है वो क्या है, एक ओपन सोर्स ऑपरेटिंग सिस्टम है, उसका कोई भी, अ, फिर कह लें कोई भी उसकी एक कम्युनिटी ऐसी नहीं है जो उसके लिए कॉल सेंटर टाइप में कि भाई हमें कोई क्वेरी हो रही है LINUX को लेके तो हम वहाँ पे जाके उस चीज़ को डिस्कस कर सकें, उस चीज़ को बता सकें, ऐसा कुछ भी फीचर LINUX के अंदर अवेलेबल नहीं रहता है। तो क्या है, क्योंकि तो क्या है, LINUX के अंदर जो भी अगर कोई प्रॉब्लम आती है, हमें कोई ग्लिच आ गया, कोई प्रॉब्लम आ गई, तो उसके लिए हमें कोई कस्टमर सपोर्ट नहीं है, हम कम्युनिटी पर डिपेंड, डिपेंड रहते हैं कि आखिर जो कम्युनिटी है हम वहाँ पे उनको, उनको कॉन्टैक्ट करके उनको बता के या नेट के थ्रू अपने रिसोर्सेज को सर्च करके चीज़ों को सॉल्व कर सकते हैं। फिर देखो लिखा है software installation, package managers erase the process but a command line still need the causing apprehension for many different time. कभी कभी क्या होता है कि मान लो हमें कोई सॉफ्टवेयर नया इंस्टॉल करना है अपने कंप्यूटर के अंदर, ठीक है, तो उसको इंस्टॉल करने के लिए कमांड लाइन का यूज़ करना काफ़ी कभी-कभी जो यूजर्स हैं उनके लिए टफ हो जाता है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं। फिर देखो लिखा है enterprise, enterprise adaptation. LINUX adaptation installs the certain corporate environment owing to compatibility worries and standardization issues. LINUX क्योंकि ओपन सोर्स है तो क्या यहाँ पे हमें कभी-कभी जो स्टैंडर्डाइज इश्यूज हैं इनका सामना भी करना पड़ता है, ठीक है। तो ये तो हो गई बात है किसकी, LINUX के बारे में बात हो गई, क्या क्या बातें हम लोगों ने LINUX के अंदर।
कि LINUX की क्या-क्या कैरेक्टरिस्टिक्स हैं और क्या-क्या इसकी Limitations हैं, है ना। इनको हमने यहाँ पे डिस्कस किया है, ये बहुत मोस्ट ऑफ इंपॉर्टेंट है। ये एग्जाम में आपके नाइन्टी परसेंट है कि पूछी कहीं ना कहीं आपके एग्जाम में जरूर जाएंगी, ठीक है। फिर देखो आपका आता है LINUX ग्राफिकल यूजर इंटरफेस। देखो क्या है कि जो LINUX है बेसिकली वो क्या करता है, ट्रेडिशनल तरीके से बेस करता है किस पे, सीएलआई पे, कमांड लाइन इंटरफेस पे वो जनरली वर्क करता है, जनरली काम करता है। लेकिन क्या है, क्योंकि जो सीएलआई है वो कभी-कभी क्या होता है यूजर्स के लिए थोड़ा सा टफ फील होती है, टफ लगती है। तो लोग करते क्या है कि लोग क्या करते हैं इसको जीयूआई बनाने के लिए हम लोग क्या करते हैं वेरियस वर्क स्पेस का इंटर हाँ वर्क स्पेस का यूज यहाँ पे कर रहे होते हैं, ठीक है। जो क्या करते हैं हमें एक जीयूआई डेस्कटॉप एनवायरनमेंट प्रोवाइड कर देते हैं, ठीक है। देखो आपका इसमें तीन चार इसमें मेन है, आ, मतलब इनके नाम दिए गए हैं, पर जो दो हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट रहेंगे आपके सिलेबस के लिए भी और आपके आगे आने वाली चीज़ों के लिए भी, ठीक है। आपका पहला आता है इसमें जीनोम और आपका सेकंड आता है केडी प्लाज्मा। ये तो क्या है आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेंगे, ठीक है, जीनोम और केडी प्लाज्मा। देखो जीनोम क्या है आपका मॉडर्न डेस्कटॉप एनवायरनमेंट है, दैट रेडियसली कस्टमाइजेबल, ठीक है। मतलब आपका आ गया केडी प्लाज्मा, इसके अलावा अपना एक्स एफ सी और सिनेमन, सारे क्या है आपके, ये सारे आपके कुछ डेस्कटॉप एनवायरनमेंट हैं जो क्या करते हैं, जो LINUX को एक जीयूआई फॉर्म में चेंज कर देते हैं, एक जीयूआई एनवायरनमेंट उसको प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। फिर देखो आपका आता है logging in and logging out from the LINUX, ठीक है। अभी हमने आपको समझाया जो LINUX क्या है वो बहुत ज़्यादा सिक्योर है। इसके इसका जो मेन कॉज है वो कहीं ना कहीं ये भी है कि जब भी हम LINUX को ऑन करेंगे तो हमें एक अपना यूज़र नेम और पासवर्ड डालना पड़ेगा, तभी जो LINUX है वो क्या होगा हमारा अंदर जाएगा, मतलब हम लोग लॉगिन कर पाएंगे, ठीक है। दो तरीके हैं, अगर हम लोग LINUX के अंदर जीयूआई बेस कर रहे हैं तो क्या होगा, वहाँ पे जब उसको जब आपका आपका जो सिस्टम है जब वो क्या होगा, जब आपका वो बूट होगा तो क्या होगा, आपका एक लॉगिन स्क्रीन सामने निकल के आएगी, जहाँ पे आप डालेंगे अपना यूज़र नेम और पासवर्ड डालेंगे और इंटर करेंगे तो क्या होगा, आप जो लॉगिन है आपका लॉगिन मतलब कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। कहाँ पे, उबंटू वगैरह में, जहाँ पे आपका जो उबंटू देखो लिखा है जीडीएम का यूज़ करता है ना, जीनोम डिस्प्ले मैनेजर का यूज़ करता है, इसके लिए अपने डिफॉल्ट लॉगिन इंटरफेस के लिए, ठीक है। फिर देखो अगर हम लोग यूज़ करना है किसका, सीएलआई का, अगर हम लोग यूज़ करना है किसका, कमांड लाइन इंटरफेस का, तो देखो क्या करना पड़ेगा, लिखा है हम लोग अगर नहीं यूज़ करते तो क्या होगा, एक प्रॉम्प्ट खुल के आएगा आपके सामने, वहां पे आपको अपना यूजर नेम डालना होगा, इंटर करेंगे आप, फिर आप डालेंगे अपना पासवर्ड और फिर इंटर करेंगे तो क्या होगा, आप वहां पे लॉगिन हो जाएंगे, ठीक है। अगर हम लोग लॉग आउट कर रहे हैं तो क्या है, प्रोसेस लगभग लगभग सेम रहेंगी। अगर जीयूआई है तो क्या होगा कि सिंपल सा वहाँ पे मेनू आइकन में आपके मेनू बार में आपका पावर का आइकन देना होगा, वहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो क्या होगा, उसके बाद आपका जो लॉग आउट का ऑप्शन है वो ओपन होके आ जाएगा, ठीक है। लेकिन अगर हम लोग यूज़ कर रहे हैं जिसका सीएलआई का, तो हमें क्या करना है, सिर्फ टाइप करना है, इसको एग्जिट को टाइप करना है, कहाँ पे, टर्मिनल पे, और हम लोग क्या होंगे, है ना, हाँ, to log out exit of a terminal type और लॉग आउट। हम क्या करेंगे, सिर्फ लॉग आउट को टाइप करेंगे और हमारा जो सिस्टम है वो क्या होगा, लॉग आउट हो जाएगा, क्लियर। तो ये तो हो गया लॉगिन करना LINUX के अंदर और लॉग आउट करना, ठीक है। अभी हम लोग कुछ प्रोग्राम्स हैं, कुछ कमांड्स होंगी यहाँ पे, उनको हम लोग एक बार ट्राई करके देखेंगे कि आखिर वो जो कमांड्स हैं वो कैसे वर्क कर रही हैं, ठीक।
फिर देखो लिखा है यहाँ पे structure of a Linux operating system. आखिर जो linux operating system है इसका स्ट्रक्चर कैसा होता है, देखो लिखा है the Linux operating system is build on a modular and a layered architecture. This design make it flexible, efficient and highly reliable. Below it is an explanation of its structure and the components that make it work seamlessly. ठीक है, देखो इसमें क्या है, आपके कई सारे कंपोनेंट्स हैं अलग-अलग, कुछ मेन कंपोनेंट्स हैं तो यहाँ पे दिए गए हैं। देखो आपका पहला आता है फिर हार्डवेयर लेयर, मतलब जितनी भी आपकी हार्डवेयर डिवाइसेस हैं या फिर जितनी भी आपकी जो पेरिफेरल डिवाइसेस जो भी कनेक्ट हो रही हैं, चाहे वो आपका सीपीयू हो, मेमोरी हो, हार्ड ड्राइव हो, कोई अदर डिवाइस हो आपकी, वो सारी क्या आएंगी, वो सारी आएंगी किसके अंतर्गत, हार्डवेयर लेयर के अंतर्गत आएंगी। फिर देखो आपकी आती है कर्नल लेयर। देखो लिखा है the kernel layer is a core of a Linux operating system, it act as a bridge between the hardware and a software. Hardware के बीच में और सॉफ्टवेयर के बीच में जो कर्नल लेयर है वो क्या करेगी, एज अ ब्रिज काम करती है। क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी इसकी है, प्रोसेस को मैनेज करना, आपकी मेमोरी को मैनेज करना, डिवाइस ड्राइवर को मैनेज करना, फाइल सिस्टम को करना और नेटवर्किंग को मैनेज करना। ठीक है, अब जो कर्नल है वो दो मोड में काम करती है। पहला कौन सा आपका देखो लिखा है यहाँ पे, पहला आपका देखो लिखा है यहाँ पे यूजर मोड और दूसरा आपका लिखा है कर्नल मोड। देखो जो आपका यूजर मोड है वो किसके लिए होता है, फॉर एप्लीकेशन एंड प्रोग्राम्स के लिए, और जो कर्नल मोड है वो जो लो लेवल टास्क है, सिंपल से सिर्फ हार्डवेयर आपका इंटरेक्शन वगैरह करना है, तो इनके लिए हम लोग क्या करते हैं, जो आपकी कर्नल मोड है इसका यूज किया जाता है। ठीक है, फिर देखो आपका आता है थर्ड नंबर इसका शेल का। लिखा था shell is an interface that allows user to interact with the operating system. Shell क्या करती है, शेल ये अलाउ करती है ताकि जो यूजर है वो क्या कर सके, वो आपके ऑपरेटिंग सिस्टम से इंटरेक्ट कर सके। ठीक है, it act as a translator taking the user command and passing them to the kernels. ठीक, क्या करेगा आपका एज अ ट्रांसलेटर काम करता है, क्या करेगा, कमांड लेगा और क्या करेगा, उनको पास कर देगा कहाँ पे, कर्नल के थ्रू। देखो टाइप ऑफ शेल आपके बैश हो गई, जे एस एस, आपके कई सारी क्या है अल्टरनेटिव हैं, कुछ शेल के दिए गए हैं आपके। ठीक है, फिर देखो आपका आता है सिस्टम लाइब्रेरीज। देखो लिखा है these are the collection of the pre written functions. ठीक है, जैसे कि अगर आप लोगों ने कोई भी लैंग्वेज पढ़ी होगी तो हमने वहाँ देखा होता कि आ, कई सारी लाइब्रेरीज होती हैं हर एक लैंग्वेज के अंदर, चाहे जैसे आपका पाइथन है तो पाइथन क्यों फेमस है, because Python has a very vast collection of a library. ठीक है, सी आपकी है, सी भी आपका जो लाइब्रेरी सिस्टम में सपोर्ट करती है। उस तरह क्या है आपका यहाँ पे भी लाइब्रेरीज होती हैं जहाँ पे क्या होता है कुछ प्री रिटन फंक्शंस, कुछ प्री रिटन प्रोग्राम ऑलरेडी यहाँ पे दिए हुए होते हैं। ठीक है, फिर देखो आपका आता है सिस्टम यूटिलिटीज। देखो आपके जो ऑपरेटिंग सिस्टम आपका है, आपका जो सिस्टम है उसको मैनेज करने के लिए और मेंटेन करने के लिए भी क्या है, कुछ टूल्स और सॉफ्टवेयर दिए गए हैं जो हेल्प करते हैं। ये आपके किसके अंदर आते हैं, ये आपके आते हैं सिस्टम यूटिलिटीज के अंतर्गत। फिर देखो लिखा है यूजर एप्लीकेशन। ठीक है, सिंपल है, जो हम लोग नॉर्मली यूज कर रहे हैं, आपके टेक्स्ट एडिटर है, मीडिया प्लेयर है, ये सारे इसके अंतर्गत आ जाते हैं। ठीक है, सारे कमांड देखो दी गई है, C P L S top, इनको भी हम एक बार करके देखेंगे कि ये कैसे काम करती हैं। क्लियर।
फिर देखो लिखा है layer view of a Linux structure. देखो क्या क्या लेयर व्यू है, ठीक है। देखो आपका सिंपल ही आ गया वही चीज़ें है ना, अभी अभी आपको मैंने hardware layer, kernel layer, shell, system, utility और यूजर एप्लीकेशन, ठीक है। देखो आपको ये ग्राफ बना हुआ है, अगर आपके एग्जाम में क्वेश्चन आता है तो आप इस ग्राफ के थ्रू भी सिंपली अपने टीचर को या अपने जो भी हैं आपके उनको आप एक्सप्लेन कर सकते हैं, ठीक। फिर देखो आता है केडी और जीनोम, ये आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेगा। केडी क्या होता है और जीनोम क्या होता है, लिख लो यहाँ पे मोस्ट इंपॉर्टेंट, ठीक है। देखो केडी क्या होता है, पढ़ते हैं केडी। दोनों क्या है आपके डेस्कटॉप एनवायरनमेंट है, जो क्या करते हैं, जो LINUX को एक जीयूआई एनवायरनमेंट प्रोवाइड करते हैं LINUX के अंदर, ताकि जो भी हम लोग का सीयूआई पूरा इंटरफेस है इसको हम लोग बाईपास कर पाएँ और हम लोग LINUX को एक ईजी तरीके से यूज़ कर पाएँ, ठीक। तो आपका लिखा है पहला KDE. KDE is best known for the customizable and a feature is बहुत ज़्यादा कस्टमाइजेबल है और फीचर्स हैं इसके अंदर, कई सारे हमें ऑप्शन देता है कि हमारा डेस्कटॉप कैसा दिखेगा, कैसा काम करेगा। It have a many app like a text, इसमें क्या है कई सारे ऐप हैं आपके, कौन से टेक्स्ट एडिटर हो गया आपका, फाइल मैनेजर हो गया ना, डॉक्यूमेंट वगैरह, तो कई सारे आपको यहाँ पे चीज़ें मिल जाएंगी, ऐप मिल जाएंगी। It great for the users who like a flexibility and eye catching designs. ऐसे यूजर्स जो चाहते हैं कि बहुत ज़्यादा फ्लेक्सिबिलिटी हो और बहुत ज़्यादा आई कैचिंग डिजाइन हो, मतलब बहुत ज़्यादा चीज़ें जो हैं वो सुंदर दिखें, उनके लिए क्या है केडी क्या है परफेक्ट है, ठीक है। फिर देखो हम लोग करते हैं किस बारे में, जीनोम के बारे में। देखो लिखा है GNOME network objects model environment, क्या है आपका एक सिंपल है, इजी टू यूज है पहली चीज़ तो। तो जीनोम मतलब होता है GNU network object model environment, clear. क्या है इजी टू यूज है, बहुत ही सिंपल है, बट इजी टू यूज है। तो इसमें क्लीन एंड मॉडर्न लुक, एकदम क्लीन और मॉडर्न लुक ये प्रोवाइड करता है विद लेफ्ट लेटर। If too many customization option it emphasize the productivity, मतलब ये क्या बहुत ज़्यादा कस्टमाइज ऑप्शन नहीं देता है, बट क्या करता है बहुत ज़्यादा प्रोडक्टिविटी, आपको जो परफॉर्मेंस है वो आपको बहुत अच्छी मिलेगी। कहाँ पे, जीनोम के अंदर में, अंदर अंडर अंदर। It's perfect for the people who prefer a straight forward experience, मतलब ऐसे लोग जिनको एक पर्टिकुलर काम करना है सिर्फ, उनके लिए क्या है तो आपका जीनोम है वो परफेक्ट होता है। यहाँ पे आप दोनों एनवायरनमेंट यहाँ पे देख रहे हैं, ठीक है। ये आपका क्या है, आपका ये केडी का एनवायरनमेंट है, आपका आपका ये किसका एनवायरनमेंट है, ये आपका जीनोम का एनवायरनमेंट है। देखो हम लोग बात करें तो सिंपली जो आपका केडी है वो लुक लाइक अ विंडोज, कुछ कुछ आपका विंडोज से देखो ये मिलता जुलता लग रहा है, और आपका ये कुछ जो कुछ कुछ किससे मिलता जुलता मैक ओएस से मिलता जुलता ये हमें लग रहा है। कौन आपका जीनोम, ठीक है। फिर देखो आता है LINUX का फाइल सिस्टम। देखो लिखा है यहाँ पे hierarchical structure, directory in Linux, file permission, everything is a file और केस सेंसिटिविटी। पहले चीज क्या है, जो LINUX है वो एक हायरार्किकल फाइल सिस्टम को फॉलो करता है। हमेशा कोई भी फाइल होगी, कोई भी उसकी डायरेक्टरी क्या होगा वो आपका स्लैश से स्टार्ट होगा, इसको कहते हैं रूट डायरेक्टरी से, ठीक है।
देखो हम क्या बोलते हैं, इसको हम बोलते हैं रूट, है ना, रूट होम, रूट बिन, ऐसे करके, ठीक है। ये क्या है आपका, देखो रूट है, क्या करेगा, स्टार्टिंग पॉइंट ऑफ सिस्टम को ये डिनोट करता है। होम आप करेंगे तो क्या होगा, आप होम पहुंच जाएंगे। बिन में क्या होगा, आपकी फाइल क्या, खाली जो बिन की फाइल्स हैं वो आपकी यहाँ पे स्टोर होंगी। आपकी जो एक्स्ट्रा फाइल्स हैं, कन्फिगरेशन फाइल्स हैं, वो क्या होंगी, अब वो आपकी सारी यहाँ पे स्टोर होंगी। वेयर फाइल है ना, मतलब लॉग्स हैं, कैशे हैं, मेल हैं, सारे आपके वॉर में स्टोर होंगे। डेव फाइल मतलब जितने आपके हार्ड एसेस हैं उनकी फाइल को क्या करने के लिए, रिप्रेजेंट करने के लिए डिव का यूज होता है। टेम्प में क्या होगा, आपकी सारी टेम्परेरी फाइल आएंगे। यूएसआर मतलब जो भी यूजर की एप्लीकेशंस हैं और लाइब्रेरीज हैं वो कहाँ होंगी, यूएसआर के अंदर स्टोर रहती हैं। फिर देखो क्या होता है फाइल परमिशन। जो LINUX है उसमें कई टाइप की परमिशंस होती हैं जो फाइल को प्रोवाइड की जाती हैं। जैसे कि मान लो आर स्मॉल आर है मतलब क्या फाइल क्या है, रीडेबल है। डब्ल्यू है तो मतलब फाइल क्या है, राइटेबल है। और एक्स है तो मतलब क्या है, फाइल क्या है, एग्जीक्यूटेबल है। क्लियर हुआ। फिर देखो लिखा है everything is a file. LINUX के लिए क्या है, हर चीज़ क्या है एक फाइल के तरीके से LINUX जो है उसको ट्रीट करता है, चाहे वो कोई फाइल हो, चाहे वो कोई डायरेक्टरी, चाहे वो कोई डिवाइस ही क्यों ना हो। क्या करेगा LINUX हर चीज़ को एक फाइल के तरीके से ट्रीट करता है। फिर देखो आपका लिखा है केस सेंसिटिविटी, मतलब क्या है, जो LINUX है वो क्या है, वो केस सेंसिटिव है। LINUX के अंदर फाइल डॉट टी एक्स टी का और स्मॉल फाइल डॉट टी का क्या है, दोनों क्या है, डिफरेंट फाइल है, दोनों फाइलें अलग अलग टाइप का डेटा स्टोर कर सकती हैं, ठीक है। कुछ देखो आपके दिए हैं पॉपुलर LINUX फाइल सिस्टम, आपका ई एक्स टी फोर हो गया, एक्स एफ एस हो गया, बी टी आर एफ एस हो गया, ठीक है, ये सारे हो गए आपके, ठीक। फिर देखो यहाँ पे लिखा है कमांड लाइन इन LINUX, देखो सी से काम कर रही है, पावरफुल क्या। अब देखो LINUX जो है वो किस प्रकार से अलग है, क्या क्या चीजें हैं जो LINUX को अच्छा बनाती है। पहला क्या है फीचर आपका, देखो लिखा है आपका पावरफुल एंड एफिशिएंट। LINUX जो आपका ये आपका LINUX का सी एल आई है वो क्या है, बहुत ज़्यादा पावरफुल है और बहुत ज़्यादा एफिशिएंट है। ये आपको देता है टर्मिनल, जहाँ पे क्या हम लोग कमांड को टाइप करते हैं, कहाँ पे, टर्मिनल के अंदर। कुछ आपकी विभिन्न कमांड होती है, है ना, देखो आपका कमांड यहाँ पे देखो दी गई, लिखा है L S, C D, M K D I R R N. तो मतलब एल एस है तो क्या ये आपका सारी लिस्ट करता है, सारी फाइल्स को और डायरेक्टरीज को, ठीक है, है ना। एक बार देखते हैं इन सारे कमांड्स को। देखो पहले आपका लिखा है एल एस, तो मान लो हमें एल एस को यूज़ करना है तो मैं करके दिखाता हूँ, एक बार कोशिश करता हूँ दिखाने की, ठीक। होपफुली आपको स्क्रीन दिख रही होगी। हम्म, टर्मिनल, ठीक है, होपफुली आपको कमांड ये जो है आपको पूरा दिख रहा होगा, ठीक है, हो सकता है ये भी आपको दिख रहा हो, मैं जितना बड़ा होता कर सकता हूँ, ठीक है। तो अब होपफुली आपको ये दिख रहा होगा। जैसे मान लो हमें पहले कमांड देखनी है तो आपका ये टर्मिनल है मैक का, ठीक है। अगर हम लोग विंडोज़ यूज़ कर रहे हैं तो हम लोग कोई अदर अल्टरनेटिव इन्वायरमेंट को यूज़ करके भी LINUX को यूज़ कर सकते हैं या देख सकते हैं, क्लियर। देखो यहाँ पे लिखा है अपने एल एस, तो अगर मान लो हमें देखना है कि भाई इस जगह के अंदर हमारे हमारे पास में कौन कौन सी डायरेक्टरीज है, तो हम क्या करेंगे, टाइप करते हैं यहाँ पे एल एस, एंटर करेंगे तो क्या होगा, देखो सारे फोल्डर्स जितने बने हुए हैं, है ना, जितने भी फोल्डर सारे created application, desktop, document, download, सब आपके फोल्डर्स दिखा यहाँ पे शो कर देगा, ठीक। अब मान लो हमें इस डायरेक्टरी को चेंज करना है, हमें जाना है मान लो डेस्कटॉप के अंदर कि भाई डेस्कटॉप में क्या क्या चीज़ें हमारे यहाँ पे हैं, तो हम क्या लिख सकते हैं यहाँ पे सी डी, ठीक। सी डी से क्या होगा, जो आपकी डायरेक्टरी वो क्या होगी, चेंज हो जाएगी, बस आपको उस डायरेक्टरी का पाथ पता होना चाहिए, ठीक है। एक बार ट्राई करते हैं सी डी डेस्कटॉप। देखो अब हम लोग क्या है, अब हमारी जो डायरेक्टरी है वो क्या हो गई है, आप देख रहे हैं यहाँ पे हम लोग डेस्कटॉप के अंतर्गत अब आ गए हैं। अब हम लोग यहाँ पे अगर एल एस को प्रिंट करेंगे तो क्या होगा, अब देखो डेस्कटॉप के अंदर जितने फोल्डर्स बने हुए हैं सारे शो हो जाएंगे। एक फोल्डर बनाया उत्कर्ष अवस्थी नाम का, एक फोल्डर बनाया हमारा पास्ट And Pixels नाम का, और एक फोल्डर बनाया हमारा पोएट्रीज क्लब नाम का, ठीक है। अब सपोज करो मान लो हमें इस फोल्डर को ओपन करना है या मान लो हमें इसके अंदर जाना है, तो हमें क्या करना पड़ेगा, हम सिंपली टाइप करेंगे सी डी और हमने यहाँ लिख दिया past and pixels, past and pixels, ठीक। इंटर करेंगे तो क्या हुआ, अच्छा two minute argument, okay, C D. देखो अब यहाँ पे क्या हो रहा है कि अगर हम यहाँ पे स्पेस को नहीं दे रहे हैं, ठीक है, पास्ट And Pixels के बीच में, तो क्या देखो दिखा रहा है कि यहाँ पे कोई डायरेक्टरी नहीं अवेलेबल है, ठीक है। और अगर हम इसको ऐसे टाइप कर रहे हैं सी डी परसेंट, तो क्या दिखा रहा है टू मैनी आर्गुमेंट, मतलब क्या यहाँ पे बहुत सारे सारी फाइलें हैं इसके अंदर जो यहाँ पे ये शो नहीं कर रहा है, ठीक है। तो देखते हैं अगली कमांड फिर देखो लिखा है एम के डी I R. मान देखो अब हम मान लो हमें चेक करना है कि भाई हम इस समय किस डायरेक्टरी पे हैं, तो हम क्या करेंगे, जिसका किसका करेंगे हम लोग सिस्टम कमांड का। देखो मान लो मैं चेक करना है कि हम कहाँ हैं, तो हमने लिखा है यहाँ पे पी डब्ल्यू डी, ठीक। हम यहाँ टाइप करते हैं पी डब्ल्यू डी, तो देखो दिखा देगा हम कहाँ पे यूजर्स के अंदर हैं, आपका के अंदर है, फिर आपका हम लोग डेस्कटॉप के अंदर यहाँ पे टाइम में काम कर रहे हैं, ठीक है। अब मान लो हमें डेस्कटॉप के अंदर कोई नई फाइल बनानी, तो हमने यहाँ लिखा है एम के डी I R, ये कोई नेम दे देते हैं, मान लो ए बी सी, ठीक है। तो क्या हुआ, हमारी एक फाइल यहाँ पे ए बी सी नाम की कंटेन हो गई है। अगर हम लोग यहाँ पे एल एस टाइप करेंगे तो क्या होगा, देखो आपकी चार फाइल दिखा रहा है यहाँ पे, उसका सस्ते दिखा रहा है और दिखा रहा है, आपकी एक फाइल यहाँ पे देखो ए बी सी भी यहाँ पे शो हो रही है और आपका दिखा रहा है पोएट्रीज क्लब करके, ठीक है, ठीक है। फिर हम मान लो हमें क्या करना है, हर हम वहाँ मान लो आपका क्या क्या हो गया, आपका एल एस हो गया, यहाँ पे सी डी देख लिया। देखो मान लो हम देखना है आर एम को, मान लो हमें इस ए बी सी वाली फाइल को डिलीट करना है, तो हमने क्या लिखा है यहाँ पे आर एम ठीक है, हमने यहाँ पे लिखा R M A B C, क्या, अच्छा हाँ ठीक है, ठीक है। तो क्या होगा, अब ये जो डायरेक्टरी हमारी है वो क्या होगी, आर एम से रिमूव हो जाएगी या डिलीट हो जाएगी। क्लियर। फिर देखो लिखा है हमारा सी पी, क्या होता है, फाइल को कॉपी करने के लिए यूज होता है, ठीक है। फिर देखो आपका लिखा है यहाँ पे, अ, एम बी फाइल को मूव करने के लिए यूज होगा आपका। फिर देखो आपका लिखा होगा यहाँ पे कैट, ठीक। फिर देखो आपका क्या होगा यहाँ पे नैनो लिखा होगा, क्या फाइल को एडिट करने के लिए टॉप, अगर हमें कुछ भी क्या चल रहा है उसके लिए क्या यूज करते हैं टॉप का। फिर लिखा है डी एफ, मतलब क्या है, डिस्क यूज कितना है, तो लिखा है यहाँ पे डी एस, मान लो यहाँ लिखते हैं डी एस, ठीक है। तो देखो क्लियर कर लेते हैं, तो लिख देते हैं क्लियर, तो ये पूरा हमारा क्लियर यहाँ से हो जाएगा। फिर मान लो लिखा हमने यहाँ पे डी एफ, ठीक है, देखो दिखा देगा कि आपका कितना कितना जो डेटा है वो क्या क्या चीज़ें यहाँ पे यूज़ कर रही हैं, ठीक है। आपको समझ में नहीं आ रहा फिलहाल अभी, क्योंकि साइज़ का थोड़ा इशू यहाँ पे चल रहा है, मतलब अभी छोटा है, है ना। होपफुली आप ये देख पा रहा हो आपको कि पूरा पूरा साइज़ किस सिस्टम में है, क्या चीज़ कितना कंटेन करे हुए, क्या डिस्क का साइज़ इस समय है, तो वो यहाँ पे ओपन हो जाता है, ठीक है। फिर शट डाउन, इसको करूँगा नहीं वरना सिस्टम शट डाउन पूरा हो जाएगा। इसको क्लियर कर लेते हैं, क्लियर, ठीक है। शट डाउन हो गया। शट डाउन करने के लिए अब कहता है C H M O D, change करने के लिए फाइल की परमिशन को कि भाई वो टेक्स्ट में खुली है, राइट में है कि रिटर्न में है, और C H O W N मतलब फाइल की ओनरशिप किसकी है, इसको चेंज करने के लिए हम लोग करते हैं, हम लोग करते हैं किसका use, C H M O N का। क्लियर हुआ, ठीक। अब देखो वापस से आ जाओ, ठीक है। फिर देखो लिखा है यहाँ पे स्क्रिप्टिंग, देखो लिखा है C L I allow for creating a shell script to automate the repetitive task. बार बार फिर काम को करने के लिए क्या होता है, जो शेल आपका जो सी एल आई है कमांड वो आपको अलाउ करता है। तो क्या क्या फायदे इसके हैं, फुल कंट्रोल प्रोवाइड हो जाता है, ideal for the advance user के लिए क्या है, बहुत आइडियल होता है जो सिस्टम पर काम करते हैं। Work well on the server where G U I are not install, कहाँ काम करता है, ये काम करता है कहाँ पे, सर्वर्स पे भी जहाँ पे जी you I install नहीं हो सकता है, ठीक है, या नहीं है। फिर देखो आपका आता है कमांड रिलेटेड टू फाइल्स, कौन कौन सी कमांड है जो आपकी फाइल्स के मैनेज से रिलेटेड है। तो अगर मैं फाइल को करना है क्रिएट, तो क्या है, देखो दो कमांड हमारे पास है, पहली कौन सी है टच और दूसरी कौन सी है नैनो। टच कमांड क्या करेगी, आपकी ब्लैंक फाइल को क्रिएट कर देगी। नैनो क्या करेगी, आपकी फाइल को क्या करेगी, क्रिएट करेगी और एडिट करने के लिए टेक्स्ट एडिटर को भी ओपन कर देगी। एग्जाम्पल देखो दिया गया नैनो दिया, फाइल का नाम दिया, ओपन हो गया, ठीक है। फाइल को व्यू करना है तो क्या, कैट दिया, फाइल का नाम, ठीक है। डिस्प्ले करेगी, अगर जो कैट कमांड क्या करेगी, फाइल को खाली डिस्प्ले करेगी। लेस क्या करेगी, सिर्फ एक पेज को दिखाएगी। हेड क्या करेगी, टॉप की टेन लाइंस को प्रिंट करेगी और आपकी जो टेल है वो क्या करेगी, लास्ट की टेन लाइन को प्रिंट यहाँ पे करती है। फाइल को हमें कॉपी करना है तो क्या करेंगे हम लोग, सीपी कमांड का यूज करते हैं, है ना।
यूज़ करेंगे यहाँ पे फाइल कॉपी करने के लिए। एम वी करेंगे इसके लिए, फाइल को मूव कराने के लिए करेंगे। आपका फाइल को करना है हमें डिलीट, तो क्या करेंगे हम लोग, आर एम यूज़ करेंगे फाइल को रिमूव करने के लिए, ठीक है। परमिशन को चेंज करना है क्या करेंगे, सी एच एम ओ डी का यूज़ करेंगे, है ना। ओनरशिप बदलनी है तो क्या करेंगे, सी एच ओ डब्ल्यू एन, देखो यहाँ पे दे दिया है ना भाई, आपकी जो है आपकी जो ओनरशिप है वो क्या होगी, वो आपकी यहाँ से चेंज हो जाएगी जो भी आपका यूज़र है। फिर देखो लिखा है फाइल डिटेल लिखना है, एल एस क्या होता है, शो इन्फॉर्मेशन अबाउट फाइल। अगर हमें किसी फाइल की प्रॉपर इंफॉर्मेशन जाननी है तो हम क्या करेंगे, एल एस वन का यूज़ करेंगे। स्टेट यूज़ कहाँ करेंगे, फाइल की डिटेल स्टेटिक्स जानने के लिए यूज़ करेंगे इसका स्टैट का। फाइल को सर्च करने के लिए क्या यूज़ करते हैं, फाइंड डायरेक्टरी का, ग्रेप का यूज़ करेंगे कहाँ पे, फाइल के अंदर सर्च करने के लिए चीज़ों को, है ना। भाई मान लो ये फाइल है, फाइल इसके अंदर क्या ये वर्ड है कि नहीं है, इसके लिए क्या यूज़ किया, ग्रेप का यूज़ किया। यहाँ पे क्या है, वो फाइल आखिर है कहाँ पे, उसके लिए क्या यूज़ किया हमने, फाइंड का यूज़ किया होम के अंदर जहाँ भी है, ठीक है। फिर देखो लिखा है कमांड LINUX एरर मैसेजेस, तो क्या क्या प्रॉब्लम्स आती हैं कभी कभी। तो पहला क्या है आपका कमांड नॉट फाउंड। अगर आपके ऑप्शन आपको शो रहा है कमांड जो है वो फाउंड नहीं हुई है, मतलब क्या है, आपने जो टेक्स्ट टाइप किया है वो क्या है, वो कहीं ना कहीं आप हाँ, वो या तो इंस्टॉल नहीं है या फिर आपने क्या किया है, जो स्पेलिंग्स मिस्टेक है कमांड की वो आपने यहाँ पे कर रखी है ना, कॉफ देखो दी है यहाँ पे आपका दिया है सोल्यूशन। फिर देखो आता है परमिशन डिनाइड। अगर मतलब कोई भी कमांड आपने दी और आपका ये शो हो रहा है कि परमिशन नहीं है, मतलब क्या आपकी परमिशन को क्या करा गया, डिनाई कर दिया गया है, मतलब आपके पास उस फाइल को, उस पर्टिकुलर फाइल को एक्सेस करने की क्या है, परमिशन नहीं दी गई है, ठीक है। देखो लिखा है सूडो कमांड का यूज करेंगे इसके लिए, एडमिन लेवल टास्क के लिए, है ना। फिर देखो क्या नो सच फाइल, अगर हम लोग क्या दिखा रहा है नो सच और नो सच फाइल और डायरेक्टरी, मतलब क्या है उस नाम की कोई भी फाइल या डायरेक्टरी एग्जिस्ट नहीं करती है या फिर करती भी है तो क्या है वो पाथ जो आपने दिया है वो क्या है, वो आपका इनकरेक्ट है। क्या करेंगे इसके लिए सोल्यूशन के लिए एल एस यूज करेंगे, दिखाया आपको करके ना कि सारी फाइल का नाम वहां से ओपन होकर एज it is आ जाएगा। फिर देखो लिखा है डिस्क फुल, अगर डिस्क फुल दिखा रहा है तो क्या करेंगे हम लोग, जो अगर कब कब आती है जब आपकी जो पूरी डिस्क है वो क्या हो गई, आपकी वो पूरी फुल हो गई है और अब कोई स्पेस खाली नहीं है। क्या करेंगे चेक करने के लिए डी एफ स्लैश एस का यूज़ करते हैं। फिर देखो लिखा है यहाँ पे फाइल एग्जिस्ट अगर आ रहा है तो क्या होगा, you are trying to create a file और डायरेक्टरी that already exist, मतलब क्या है कि हम लोग उस नाम की फाइल को क्रिएट करना चाह रहे हैं जिस नाम की फाइल ऑलरेडी क्या है वहां पे पड़ी हुई है। फिर देखो आपका आता है सेगमेंटेशन फॉल्ट, मतलब क्या है, file program try to access memory it doesn't have permission to often due to a bug, है ना। अब आता है रीड ओनली फाइल, अगर ऐसी जो फाइल है जो खाली रीड ओनली है, आप खोल लो उसको कहाँ पे टेक्स्ट करने के लिए, एडिट करने के लिए, तो क्या है आपका ये यहाँ पे शो हो जाएगा। फिर देखो आपकी इसके अलावा जो इंपॉर्टेंट है आपका वो आपका देखो दिया है यहाँ पे इनपुट आउटपुट एरर, मतलब क्या प्रॉब्लम, क्या है, कोई प्रॉब्लम हो रही है फाइल को रीड करने में या फिर राइट करने में, ठीक है।
कैसा सोल्यूशन है, एफसैक का या स्मार्ट फीडर का यूज़ हम लोग यहाँ पे कर सकते हैं, ठीक है। फिर देखो इसके अलावा आपका कुछ भी इंपॉर्टेंट खैर इसमें तो नहीं है। फिर देखो हम लोग बात करेंगे यहाँ पे किसकी, वी आई टेक्स्ट एडिटर की। देखो लिखा है vi text editor is a powerful tool use in Linux to create and edit text file. File को क्रिएट करने के लिए, एडिट करने के लिए इसका यूज यहाँ पे किया जाता है। ये बहुत ज़्यादा ओल्डेस्ट है, सबसे ज़्यादा यूज़ होने वाले में से एक है ना। फाइल को क्रिएट करना है ना, एडिट करना और उसको सेव करना, इसके क्या होता है, वी आई टेक्स्ट एडिटर का यूज़ किया जाता है। क्या फीचर है, काम करता है सी एल आई पे, एफिशिएंट है, दो मोड में काम कर लेता है, है ना। फिर देखो लिखा है वाइडली अवेलेबल, है ना, वाइडली क्या है, अवेलेबल है ये। देखो मोड दिए हैं, अब देखो दोनों दिए गए हैं। अगर पहले तो दिया है कमांड मोड और सेकंड क्या है आपका इंसर्ट मोड, ठीक है। कुछ देखो बेसिक दिए गए हैं यहाँ पे वी आई के, फाइल को ओपन करने के लिए वी आई फाइल नेम, है ना, इंसर्ट करना हो तो आई दबा दो, एस्केप दबाना हो सेव को चेंज, चेंजेस को सेव करना तो क्या दबाना है, हमें एस्केप दबाना है या फिर डब्ल्यू को टाइप करना है। तो सारी अपनी चीज़ें यहाँ देखो दी गई हैं, ठीक है। और इसमें कुछ बताने वाला फ़ायदा क्या क्या होते हैं वी आई टेक्स्ट एडिटर के, तो फ़ायदा क्या है, फास्ट है। दूसरा क्या है, नो माउस, कोई भी हमें इसकी माउस की नीड हमें यहाँ पे नहीं होती है। और थर्ड क्या है आपका, अवेलेबल है सबके लिए। फिर फोर्थ क्या आपका कस्टमाइजेबल है। देखो कि लिमिटेशन है आपकी वी आई एडिटर की। पहले क्या आपका देखो है स्टीप लर्निंग कर्व, यहाँ पे क्या लर्निंग कर्व होता है, steep can be hard for the beginner learn, काफ़ी कठिन है बिगिनर्स के लिए इसको यूज़ करना। यहाँ पे कोई भी जी यू आई नहीं है और क्या है, बेसिक बाय डिफॉल्ट, है ना। कुछ फीचर्स में है जो क्या होते हैं वो पहले से यहाँ पे डिफॉल्ट अवेलेबल होते हैं। और ठीक है, ठीक, फिर देखते हैं हम लोग यहाँ पे सिस्टम मैनेजमेंट इन लिनक्स, हम लोग कैसे अपने सिस्टम को यहाँ पे मैनेज कर सकते हैं, इसको हम लोग यहाँ पे देखते हैं। तो पहला क्या है आपका यूजर मैनेजमेंट सिक्योरिटी, है ना। हम लोग अपने सिक्योरिटी को इंक्रीज करके क्या कर सकते हैं, जो है LINUX यूजर मल्टी यूजर सिस्टम, जो LINUX क्या करता है वो मल्टी यूजर सिस्टम को फॉलो करता है, यूज़ करता है। उसमें क्या होता है, हर एक बार अपनी यूनिक आईडी होती है और कुछ परमिशंस होती हैं जिनके थ्रू वो काम वहाँ पे कर रहा होता है। फिर देखो आपको लिखा है यहाँ पे फाइल डायरेक्टरी एंड परमिशन। देखो LINUX यूजर का permission system based on read R W और एक्स, ना, रीड करने के लिए, राइट करने के लिए, एग्जीक्यूट करने के लिए क्या होता है यहाँ पे काम होता है। तो permission assign for the permission किसको दी जाती है, ओनर के फॉर्म में, ग्रुप के फॉर्म में और अदर्स को लिए, ठीक है। आपका लिखा है firewall and network security. Linux क्या, जो LINUX के अंदर कई सारे टूल्स होते हैं, I P T Wells करके और फायरवॉल करके, जो मैनेज करते हैं इसको इनकमिंग एंड आउटगोइंग ट्रैफिक को, क्लियर। फिर आपका आता है सॉफ्टवेयर एंड पैकेज सिक्योरिटी, है ना। आपका आता है डेटा इंक्रिप्शन, मतलब क्या डेटा को इंक्रिप्ट करने के लिए यूज होता है क्या डेटा इंक्रिप्शन का। फिर देखो पता है सिक्योरिटी इनहेंस LINUX, जो सिक्योरिटी है वो क्या होती है, बहुत ज़्यादा इसके अंदर होती है। Monitor and logging, administration, directory system, I D S वगैरह वगैरह वगैरह, ठीक है। देखो कुछ सिक्योरिटी चेक है हम लोग को चेक करने के लिए कि जो LINUX है वो हमारा प्रॉपरली सही है या नहीं है। तो पहला क्या आपका दिया है, disable root login never F S H, F S H, ठीक है। इन्फो स्ट्रॉन्ग पासवर्ड, हमेशा क्या करो स्ट्रॉन्ग पासवर्ड का लगाओ विद पासवर्ड पॉलिसी के साथ में। रिमूव अनयूज्ड यूजर अकाउंट, जो फालतू के यूजर्स हो क्या करो उनको यहाँ से मतलब उनको अपने सिस्टम से हटा दो। Restrict to access to sudo user only, जो एक्सेस सारी है वो सिर्फ सूडो यूजर्स के लिए ही रखी जानी चाहिए। फिर देखो लिखा है फाइल डायरेक्टरी के लिए क्या क्या होना चाहिए ना, आपका C H M O D, C H own, C H G R P, क्या अप्रोप्रिएट परमिशन इनको प्रोवाइड की जाए। Prevent the unauthorized users from accessing the critical file like E T C, password, है ना, जो सारी फ़ाइल बनती है आपका एक्सेट्रा हो गया, पासवर्ड वाली फाइल हो गई, इन सभी को एक्सेस करने में क्या हो काफ़ी प्रिवेंशन बढ़ती जाए। फिर देखो आपका आता है नेटवर्क सिक्योरिटी, है ना। देखो जो भी हमारा, जो भी हमारा सिस्टम है, जिस फायरवॉल से कनेक्टेड है, जिस नेटवर्क से कनेक्टेड है, उसमें क्या, उसमें हम लोग क्या करेंगे, इन कमांड का यूज़ यहाँ पे कर सकते हैं अपने सिस्टम को और एडवांस करने के लिए। फिर देखो आपका आता है सॉफ्टवेयर अपडेट। हमें क्या करना चाहिए, अपने सिस्टम को रेगुलरली अपडेट कर लेना चाहिए, कर्नल और उसके पैकेजेस जो हैं उनको डेली बेसिस पे इंस्टॉल करना चाहिए। क्लियर। खैर रिमूव द आउटडेटेड और अनयूज्ड सॉफ्टवेयर, जो भी कोई कोई वाला सॉफ्टवेयर है वो बहुत पुराना हो चुका है, उसका कोई यूज़ अब नहीं रह गया है, तो उसको क्या, उसको हम लोग रिमूव कर सकते हैं। फिर तो क्या पता है सिस्टम हार्डनिंग, और फिर आपका डेटा प्रोटेक्शन, इसके में आता है लुकिंग एंड मॉनिटरिंग, फिर एवर सिक्योरिटी, फिजिकल सिक्योरिटी, ठीक है, सारे यहाँ पे चीज़ें दी गई। देखो अगर हमें मान लो हम लोग पढ़ेंगे लास्ट टॉपिक, इसका लिखा है मैसेजिंग ओवर अ लैन, तो लैन के थ्रू हम लोग कैसे मैसेज को सेंड करते हैं। पहला आपको क्या लिखा दिखाया है विंडोज कमांड, मतलब एमएसजी कमांड के थ्रू मैसेज कमांड थ्रू करते हैं। फिर आपको देखो टाइप करना है यूजर नेम आपको यहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक है। फिर देखो आपका आता है tool for a LAN use messaging, है ना। हम लोग क्या किसी लैन मैसेंजर का भी यूज़ कर सकते हैं, किसी लैन मैसेजिंग ऐप का यूज़ कर सकते हैं अपने लैन को यूज़ करने के लिए। क्लियर। फिर देखो आपका लिखा है यहाँ पे बीप बीप वगैरह वगैरह वगैरह, ठीक है। देखो किस बेनिफिट्स इसके हैं, ठीक है। पाइथन चैट्स का यूज़ कर सकते हैं हम लोग यहाँ पे, LINUX मैसेज कमांड का यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो ये सारे क्या है, कुछ बेनिफिट्स हैं, कुछ चीज़ें हैं जिनका हम लोग क्या कर सकते हैं, कर सकते हैं हम लोग कहाँ पे, LINUX के अंदर, ठीक है। LINUX से रिलेटेड एक एमसीक्यू की वीडियो है, होप आज ही पड़ जाए या फिर हो सकता है मे बी टुमारो तक पड़े, ये भी इंपॉर्टेंट काफ़ी रहेगी LINUX को लेकर। और LINUX के अंदर जो क्वेश्चंस आएंगे आपके एग्जाम में तो वो बेसिकली लॉन्ग नहीं आने चाहिए। अगर लॉन्ग में आपका आएगा भी तो वो वही आएगा क्या कि आपकी कैरेक्टरिस्टिक्स क्या क्या हैं और क्या क्या इसकी Limitations हैं इसकी LINUX की, ठीक है। So this was your chapter chapter. आपको क्या करना है, इस वीडियो में कमेंट करनी है नीचे, और जितने बच्चे हैं जो कमेंट करेंगे उनमें से टॉप फाइव या रैंडम फाइव कमेंटर्स को क्या मिलेगा आपको इस पीडीएफ को, और इसके आगे आने वाली जितनी भी पीडीएफ हैं उन सभी की एक्सेस, मतलब आपका ये पूरा कोर्स जो है आपका ये वन फोर्टी नाइन का, ये आपको पूरा का पूरा कोर्स एवरी फ्री में प्रोवाइड हो जाएगा अगर आप उन पाँच लोगों में पाँच लोगों में से आते हैं जो टॉप कमेंट यहाँ पे करेंगे। क्लियर, ठीक है। तो ठीक है, तब तक के लिए good night, tata, bye bye. आप लोग आराम करिए, best of luck for your exams, पढ़िए लिखिए, मजे मारिए, ठीक, इस तरह खुश रहिए, ठीक है। तब तक के लिए थैंक यू।